Welcome back dear subscribers. तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको capcut के एक न्यू फीचर के बारे में बताने वाला हूं, जो कि काफ़ी कमाल का फीचर है और ये वाला फीचर अभी बिल्कुल न्यू है, रिसेंटली ही इसको ऐड किया गया है capcut के अंदर। अभी इसके बारे में उतना लोगों को पता नहीं है, तो मैंने सोचा एक ट्यूटोरियल बना के आप सभी के साथ शेयर कर देता हूं। मुझे तो ये वाला फीचर काफ़ी कमाल का लगा और ये वाला फीचर एक्चुअली में हम सबको ज़रूरत है, बहुत ही यूजफुल फीचर है और इसका काम देख के आप बिल्कुल शॉक हो जाओगे। जी हाँ, आप यकीन नहीं कर पाओगे ऐसा भी हो सकता है क्या। तो वीडियो पर एंड तक बने रहे, मैं आपको दिखाने वाला हूँ कैसे आप उस फीचर का यूज कर सकते हो और साथ में और भी काफ़ी सारे capcut के new features के बारे में बताया हूं। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो new features हम capcut ऐप के देखने वाले हैं। सो आपके पास एक capcut ऐप होना चाहिए। अगर आपके पास एक capcut ऐप नहीं है तो आप मुझे instagram पे मैसेज कर सकते हो capcut ऐप के बारे में जानने के लिए। instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। एंड capcut को यूज़ करने के लिए आपको किसी वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ेगा। तो वीपीएन आपको गूगल प्ले स्टोर में मिल जाते हैं, काफ़ी सारे वीपीएन आपको मिल जाएंगे। उनमें से किसी को भी आप इंस्टॉल कर लेना एंड उसके बाद ओपन कर लेना। फिर आपको यहाँ पे कनेक्ट का एक ऑप्शन दिख जाएगा, कनेक्ट के ऊपर क्लिक करके आपको वीपीएन से कनेक्ट हो जाना है। उसके बाद आपको इसे क्लोज कर देना है, फिर capcut को ओपन करना है। मतलब कि सबसे पहले आपको वीपीएन से कनेक्ट हो जाना है, देन उसके बाद capcut को ओपन करना है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। देन आपको यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद वीडियोज़ एंड फोटोज़ का आपको सेक्शन दिख रहा होगा, तो आप यहाँ पे फोटोज़ वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक करना और यहाँ से आप एक या फिर दो इमेजेस को आप सेलेक्ट कर सकते हो। लाइक मैं यहाँ पे दो इमेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है, तो आपका जो इमेजेस होगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। देन इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है सो that कि आपका capcut सीधा हो जाए। उसके बाद आपको अपने इमेज के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे स्टाइल का आपको एक ऑप्शन दिखेगा, तो इसके ऊपर आप क्लिक कर देना। काफ़ी सारे आपको यहाँ पे इफेक्ट्स एंड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हो बहुत सारे आपको यहाँ पे नए वाले और पुराने वाले भी फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। हमें ज़रूरत है ऑटो फिल की, तो आप बिल्कुल स्टार्टिंग में आ जाना। यहाँ पे आपको ऑटो फिल वन और ऑटो फिल टू देखने को मिल जाएगा, तो इनमें से किसी के ऊपर भी आप क्लिक कर देना। थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, उसके बाद आप यहाँ पे मैजिक देख पाओगे।
जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुका और हमारे इमेज का साइज इंक्रीज हो गया है। आप यहाँ पे ये देख सकते हो बिफोर और ये आफ्टर, एक क्लिक में यहाँ पे इमेज का जो साइज है वो इंक्रीज हो चुका है। ये हमारे बिफोर का इमेज और ये आफ्टर का, और इतने रियलिस्टिक टाइप से इंक्रीज हुआ है कि कोई बता ही नहीं सकता है कि ये एक एडिटेड इमेज है या फिर ओरिजिनल इमेज है। तो इस लेवल तक का आप अपने इमेज का साइज को इंक्रीज कर सकते हो और ऐसा नहीं कि सिर्फ स्टैंडिंग इमेजेस का ही ये साइज को इंक्रीज कर सकते हैं, नहीं, आप यहाँ पे किसी भी टाइप का इमेज के ऊपर आ जाओ और ये ऑटो फिल वन या फिर ऑटो फिल टू जो भी आप चाहो उसे अप्लाई कर लेना, तो आपका जो इमेज का साइज होगा वो यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख ही सकते हो प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाए, देन आपको यहाँ पे इसका भी रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। लाइक यहाँ पे भी आप देख सकते हो इमेज का साइज इंक्रीज हो चुका है। ज़रा हम इसे डन कर लेते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज का साइज इंक्रीज हो गया, एक स्ट्रीट पे आ चुके हैं। आप ये देख सकते हो बिफोर का हमारा फोटो जिसमें कि सिर्फ और सिर्फ वो फेस दिख रहा है। अब ये इतना छोटा सा इमेज से साइज को इंक्रीज करते हुए, मतलब एक्सपेंड करते हुए आपका एक कमाल का यहाँ पे फोटो बन जाएगा, जो कि आप देख सकते हो साइज काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है। ठीक है, तो इस ऑटो फिल की या फिर इस नए वाले फीचर का यूज करके आप अपने फ़ोटोज़ का जो साइज़ है उसका साइज़ इंक्रीज कर सकते हो और बिल्कुल रियलिस्टिक टाइप का। अगर आपको थोड़ा सा साइज़ को इंक्रीज़ करना है तो आप ये ऑटो फिल वन का यूज़ करना, और अगर आपको ज़्यादा साइज़ को इंक्रीज़ करना है तो ऑटो फिल टू का आप यूज़ कर लेना। ठीक है, तो मतलब कि ये जो नया वाला टूल आया है या फिर नया वाला फीचर आया है, इसकी मदद से आप अपने साइज़ को इंक्रीज़ कर सकते हो इमेज का। ओके, मतलब कि एक्सपेंड कर सकते हो। तो जब आपको ये एक्सपेंड हो जाए तो आप इसके ऊपर क्लिक करके जस्ट यहाँ से एक स्क्रीनशॉट ले लेना। अगर आप सिर्फ इमेज रखना चाहते हो, अगर आप इस इमेज का यूज़ करके कोई वीडियो वगैरह बनाना चाहते हो तो यहाँ पे म्यूजिक इफेक्ट ये सब यूज़ करके वीडियो आप बना लेना। उसके बाद एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक करके सेव के ऊपर क्लिक करके आप इसे एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो आई होप आपको ये नया वाला जो फीचर वो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।